हेलो हेलो, हाँ जी, वेरी गुड आफ्टरनून सबने, Ram Ram. I hope everyone is fit and fine, सबकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। दीक्षा, अंकित, नरेन, Renu, Suman, Himani, Anu and Sandeep, very good afternoon. आज आपका UPSC का एडमिट कार्ड आ गया है, ठीक है। एक बार मुझे बस आवाज का कंफर्मेशन करो, उसके बाद अपन अपना ART ANDCULTURE का रिवीजन स्टार्ट करते हैं। PAINTINGS वाला चैप्टर आज मैं निपटा के आपका चलेंगे, थोड़ा सा अपन इसको आ, आ, स्पीड थोड़ी सी ठीक ठाक रखेंगे, ठीक है, तो उस हिसाब से अपन चलेंगे। एक बार मुझे बस आवाज का कंफर्मेशन कीजिए, वॉइस इज कमिंग करेक्ट? ठीक है, मेरे एंड पे आवाज ठीक आ रही है। अब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। आ, रजनीश, ओके, गुड आफ्टरनून। चलो, तो ये है हमारा महा रिवीजन UPSC 2022 प्रिलिमिनरी ART ANDCULTURE अपना चल रहा है। तीन स्लॉट में आपकी UPSC की क्लासेस चल रही हैं, सुबह साढ़े पाँच से साढ़े छह एनवायरमेंट एमसीक्यू आज अपन ने स्टार्ट किया है। एस निरंजन सर की जो क्लास बुक है वो अपन करेंगे, उसको थोड़ा सा, उसको भी अगेन अब आ, पेपर भी आ गया है, एडमिट कार्ड भी आ गया, तो अगेन सारे की सारी चीजों को थोड़ा सा जल्दी निपटाने की कोशिश करते हैं। और ये जो अपना वीकेंड रहेगा इसमें थोड़ी सी लंबी, जैसे अपन ने पॉलिटी के टाइम पे क्लासेस ली थी, थोड़ा सा वैसे क्लासेस लेके एनवायरमेंट को तो एटलीस्ट निपटाते हैं, इकोनॉमी अपना धीरे धीरे चलता रहेगा, ठीक है, क्योंकि एनवायरमेंट में थोड़े से ज्यादा कंसर्न्स हैं, वहां पे पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी हो रहा है, उसमें थोड़ा सा है। एक तीस से ढाई आपकी ये चली रही है, साढ़े आठ से दस आपकी इकोनॉमी की चलेगी, फाइव फिफ्टी उसका जो पीडीएफ है वो मैंने ऑलरेडी शेयर कर दिया है। एनसीईआरटी में अपना ARTANDCULTURE के बाद अपन ज्योग्राफी फिर हिस्ट्री पे लेके आएंगे। पीडीएफ सारे की सारे टेलीग्राम और ऐप पे है, ऐप का आ, जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में है। चैनल की प्लेलिस्ट एक बार सारी देख लो, ऊपर से नीचे आपको सब समझ में आ जाएगा। केजीएफ है प्रीवियस ईयर पेपर के लिए, चाय पे पर्चा है, CURRENTAFFAIRS के लिए डाकू है, और UPSC वाली तो ऊपर है ही, ठीक है, उनको आप देख सकते हैं अपने रिवीजन के लिए जो नए स्टूडेंट्स हैं। वीकेंड क्लासेस में मैंने पॉलिटी एमसीक्यू कंप्लीट करा दी है, ज्योग्राफी मैप्स हो गए हैं, मॉडर्न हिस्ट्री हो गया, एंशिएंट हो गया है, मिडाइवल हम करेंगे नेक्स्ट टाइम, ठीक है। उसके अलावा HCS 2022 के जो स्टूडेंट हैं तो उसकी जो डेट आई हुई है अभी जुलाई में, 10 जुलाई की, तो हमारा नया बैच अभी चल रहा है। जो स्टूडेंट इंटरेस्टेड है HCS 2022 के लिए जुड़ने के लिए, आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेंगे और समन्वय के नाम से बैच है उसमें आप एनरोल कर सकते हैं। बैच की सारी डिटेल आपको यूट्यूब चैनल पे मिल जाएंगी। आप HCS new batch doctor Amit करके डालेंगे तो आपको कंप्लीट डिटेल बैच की मिल जाएंगी, ठीक है। So and before starting about me, my name is Doctor Amit and now let us start with the PDF without any more delay. Now let us start, ठीक है, चलो। तो okay, voice is okay and Poonam has joined, ठीक है Poonam good afternoon, Priya good afternoon. चलो देखो, अब ये जो अपना है, अब अपन कर रहे हैं पेंटिंग। देखो पेंटिंग शुरू से लेकर लास्ट तक चलेंगे, क्रोनोलॉजिकली चलेंगे, किस किस टाइम पे कौन कौन सी डेवलप हुई, मुगल मिनिएचर, आपकी राजस्थानी पहाड़ी, whatever, everything we will cover in this lecture. इसके बाद पेंटिंग से बाहर यहाँ से सवाल आने का चांस जो है वो बहुत ही ज्यादा कम है। तो पूरी अगेन पूरी कंसंट्रेशन के साथ बैठना है, पूरे दिमाग के साथ बैठना है और आराम से आप पूरा सुनना है। एक घंटे का अपना कंप्लीट लेक्चर अपन रखेंगे और जैसे ही अगर पेंटिंग पहले खत्म हो जाता है तो अपन पहले खत्म कर लेंगे, बट अगर थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगता है तो हम थोड़ा सा ज्यादा भी लगा लेंगे, बट आज पेंटिंग खत्म करेंगे। देखिए अर्लीस्ट एविडेंसेस, ठीक है, वो आपके कहाँ पे भीमबेटका वगैरह में मिल रहे हैं। रियल बिगनिंग बट ऐसा माना जाता है गुप्ताज के टाइम पे। अगर अब अब अगर एक हम पुराने टेक्स्ट की बात करें पेंटिंग में, तो वो हमारे पास है चित्र सूत्र, ठीक है, चित्र सूत्र ये किसका है? विष्णु धर्मोत्तर पुराण, ओरल ट्रेडिशन में जब आपका चलता था तो उस टाइम पे इसकी बात करी गई थी, तो एटलीस्ट आप ये याद रखेंगे, ठीक है। Fifth century, it is the oldest known treatise on painting in the world, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो वो हमारा कौन सा हो जाएगा? चित्र सूत्र। कामा सूत्रा भी जैसे अपना है, तो उसमें कामा सूत्रा में गुप्ताज के टाइम पे जो लिखा गया था फाइन आर्ट और पेंटिंग के बारे में काफी डिटेल में बताया गया है। वहां पे सिक्स प्रिंसिपल ऑफ पेंटिंग, षडांग बोलते हैं उसको, छह हैं तो छह से क्या आता है? षडांग। षडांग प्रिंसिपल्स ऑफ द पेंटिंग, जैसे रूप भेद, यानी हमारा क्या है? नॉलेज ऑफ अपीयरेंस, रूप होता है नॉलेज, प्रमाण, करेक्शन, मेजर, लवण आपका इन्फ्यूजन ऑफ ग्रेस, ठीक है, जैसे आ, हमारा मणिपुरी भी जो आता है उसमें भी इस टाइप से आते हैं, आ, तांडव एंड लवण जो आ, आपके वो रहते हैं ना फीचर्स, तो उनके बारे में अपने को ध्यान में रखना है, ठीक है। ये हो गया वर्णिका भंगा, तो ये ब्रश और कलर को यूज करो। इसमें हमारा एग्जांपल जैसे अजंता है, गुप्ता PAINTINGS है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मेंशन किया हुआ है कि आ, जैसे फ्रेस्को क्या होता है, फ्रेस्को मतलब आपका आ, जो फ्रेश प्लास्टर पे जो पेंट किया जाता है वो हमारा हो जाता है, फ्रेशली लेड लाइम प्लास्टर, उस पर अपना ये रहेगा, ज्यादा ड्यूरेबल रहता है। मुरल्स होती हैं जो आपकी वॉल्स पे की जाती हैं, ठीक है, ये हमारी हैं। अब देखिए आ, इसके अलावा अब अपन देखते हैं murals and the cave painting. ऐसा नहीं है कि सारी की सारी जो मुरल पेंटिंग है वो आपकी वॉल पे ही रहेंगी, कई आपके जैसे टेम्पल चर्चेस हाँ प्लेसेस में भी रहती हैं। अब यहाँ पे अपन देखते हैं रेनू गुड आफ्टरनून। देखिए आप भीमबेटका में जो आपको PAINTINGS मिली है, यहाँ पे एक टर्म आ रही है पेट्रोग्लिफ। पेट्रो मतलब क्या होता है? रॉक, और ग्लिफ मतलब वही उसके ज्योमेट्रिक और जो PAINTINGS आप बनाते हैं वहां पे जो ज्यादातर अपने को मिल रहा है वो है आपका जैसे एनिमल्स और हंटर्स वाली पेंटिंग। एक और एग्जाम्पल हमारे यहाँ पे है जोगीमारा, जो हमारे झारखंड में है, ठीक है। फिर देखिए कुछ कुछ और एग्जाम्पल, जैसे ये अपन ने केव्स में देखा था, अजंता बाग, सीतनावसल, अरमलई, रावण छाया, कैलाशनाथ, बृहदेश्वरा, लेपाक्षी, वीरपाक्ष। थोड़े थोड़े से अब सबके डिटेल में देखते हैं। थोड़ा सा डिटेल में चैप्टर है, बट द पॉइंट इज सीखने को बहुत कुछ मिलेगा and examination point of view से काफी इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए देखो भीमबेटका का मतलब होता है भीम मतलब Bhim, sitting place of the Bhim, कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। अलग अलग पीरियड में ये पाई गई थी, palaeolithic, mesolithic, chalcolithic. Largest number आपके मिल रहे हैं बीच वाले में मेसोलिथिक में, पेलियो में नहीं है, मेसो में है, ये चीज ध्यान में रखेंगे। कौन सा कलर आपका यूज किया जाता है? रेड एंड व्हाइट। बगल में सारी चीजें सेम ही लिखी हुई है, तो उसको मैं अभी आप साथ साथ में रिवीजन के लिए यूज कर सकते हो। देखो अब यहाँ पे जैसे आप फ्लोरा फोना मैथिकल जो अपने क्रिएचर्स होते हैं, ठीक है, people dancing, joining hands, animals, chariots, design pattern, सब कुछ बना रखा है, ठीक है। तो एक पिक्टोरल नैरेटिव हम कह सकते हैं कि केव्स में लोग रहते थे, किस तरीके से रहते थे, क्या चलता था, तो वो सारा इन्होंने यहाँ पे बता रखा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए हॉर्सेस, एलिफेंट, बैटल सीन आपको मिलते हैं। अब पॉइंट इज जो एनिमल्स हैं वो बड़े ही नेचुरलिस्टिक स्टाइल में इन्होंने रिप्रेजेंट कर रखे हैं और जो ह्यूमन है वो काफी स्टाइलिश मैटर में इन्होंने बता रखा है, ठीक है। अब देखो सेकंड अपन ने क्या देखा था, जोगीमारा। अब जोगीमारा जो झारखंड वाली है, एमपी झारखंड में मिलेंगे, pre Buddhist and expert painting. तो ये आपकी कहाँ है, प्री बुद्धिस्ट है, सिचुएटेड नियर अमरनाथ, नर्मदा के पास है, एमपी में। इसमें भी वही है, देखो ज्यादातर जगह वही मिलेगा। अब अपने को जो डिफरेंस है पेंटिंग में वो रखना है कि उसकी थीम क्या थी और उसकी लोकेशन क्या थी। ये दो चीज आपको पेंटिंग में सबसे इंपॉर्टेंट रखना है। आपसे सवाल इसी तरीके से पूछा जाता है कि ये इट बिलोंग्स टू मतलब कौन से उससे, ठीक है, तो ये आपका रहेगा। अब देखिए अजंता PAINTINGS, हाँ सॉरी, इसमें आ गया अपना ह्यूमन फिगर्स है, फिश है, एलिफेंट है, लेयर ऑफ PAINTINGS वगैरह सारी चीजें इसमें है, ठीक है। यहाँ पे लेयर्स हैं, अलग अलग लेयर्स, जो ओरिजिनल है वो एक्सपर्ट आर्टिस्ट ने बनाई है और जो सबसे ऊपर है वो इनकम्पिटेंट आर्टिस्ट ने बनाई है। That's it. अजंता में देखिए, अजंता में भी हमें बुद्ध के बारे में मिलता ही है, ठीक है, मेनली वहां पे है। तो यहाँ पे महायाना, हीनयाना सारे टाइप के आपको पेंटिंग मिल रही है। प्लस ये जो पेंटिंग है, मतलब देखो आ, जातक कथाएं जो अपने को पता है उसके आ, सारे के सारी स्टोरी जो सुनाती हैं, तो वो सारे की सारी इसी में ही आपको मिलेंगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए even animal and the birds वो भी इमोशन से दिखाए गए हैं, तो कुछ यूनिकनेस आ रही है। जैसे रागमाला पेंटिंग अपनी आएगी तो उसमें राग यानी जो आप साउंड करते हैं उसको पेंटिंग में रिप्रेजेंट कर रखा है, तो वो उसकी यूनिक फीचर है। तो ऐसे यहाँ पे क्या है कि ये बना रखे हैं। और अपन ने देखो एग्जाम्पल देखे थे, पद्मपाणि, वज्रपाणि, जो लोटस बियरर है, वज्रपाणि हमारा कौन सा है, थंडरबोल्ट वाला। अब इसमें और कौन सा एग्जाम्पल है, डाइंग प्रिंसेस, ठीक है। या फिर आ, जो अपन ने और भी देखे थे, ठीक है, एक दो एग्जाम्पल और बताओ इसके अलावा जो अपने नाम आ रहे थे। अर्ली जो PAINTINGS है वो गुप्तास के बनाई हुई है, यहाँ पे महायाना हीनयाना सारे में ही है। सत्यवचन, सतवाहना ने सबसे पहले पैट्रोनाइज किया था अजंता को और फिर वकटका ने किया था, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि these are at the fountain head of paintings in Asia. And हमने अजंता और एलोरा में जो डिफरेंस देखा था, एलोरा आपकी लेटेस्ट है, बट अपन ने क्या चेक किया था कि लेटेस्ट होने के बाद भी उतनी बची हुई नहीं है, ठीक है, जबकि अजंता पुरानी है पर आपकी बची हुई है, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा। ऐसे ही एलोरा देखिए, उसमें तो तीनों ही धर्म है, बुद्धिस्ट, जातक कथाएं, हिंदू, रामायण, महाभारत, सारा का सारा दे रखा है। अभी डैमेज हो चुकी है, अनरिकॉग्नाइजेबल कंडीशन में है, ठीक है। Hemlata good afternoon. Maitreya.
बिल्कुल हाँ, preaching Buddha, dying princess, flying Apsara, absolutely Anu, very good, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल अपने हो जाएंगे। स्पीड ठीक चल रही है, स्पीड थोड़ा बढ़ाने की आवश्यकता है या फिर ठीक है थोड़ा सा इंक्रीज कर सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। अगर कंफर्टेबली चल रहा है तो दो चार मिनट के चक्कर में ज्यादा वो नहीं करेंगे, ठीक है। बताइए, देखिए अब है पित्तल हो रहा है, या कैसे याद करोगे पित्तल, पित्तल का बुद्धा, यानी ये भी आपकी कहाँ मिल रही है, एलोरा के पास है, औरंगाबाद में। And these are considered largest group of Hinayana Buddhism, ठीक है। बाघ के बाघ आप अपनी किसके तरीके से, ए बी अजंता जैसी हैं, ये आपको कहाँ मिलती हैं, अजंता जैसी हैं, सेकुलर हैं थोड़ी सी, and Buddhist again Dhar MP में ये आपकी मिलती हैं। फिर देखो बजा कन्हेरी, ये भी हमारे बजा केव्स इंद्रायणी रिवर पे आपको मिल रही है। सेम मतलब बुद्धा के बारे में यहाँ पे बात करेगी है, नथिंग मोर नथिंग लेस, ठीक है। फिर देखिए बदामी, जो हमारा चालुक्य था वेस्टर्न चालुक्यास, तो उनकी जो हमारी PAINTINGS हैं चालुक्य किंग की, बदामी साउथ इंडिया में, यहाँ पे विष्णु शिव पार्वती सबके बारे में बताया हुआ है, ठीक है। तो वैसे तो देखो इंपॉर्टेंट जो चीजें हैं वो मैंने साइड में वैसे लिख रखी हैं मोटे मोटे, क्योंकि ज्यादा डिटेल में भी नहीं जाना है, बैलेंस सा ही रखना है अपने को, ठीक है। चलिए ठीक है, ओके है, गुड, चलो ठीक है, thank you Himani for the good. चलो अब हम आते हैं, देखो रावण छाया याद करिए, ठीक है। रावण छाया जो रॉक शेल्टर है ये है हाँ उड़ीसा में, सेवन सेंचुरी सेकुलर, कोई नहीं। पल्लवास पेंटिंग, जैसे हमने पल्लवास के टेम्पल देखे थे तो उनकी पेंटिंग के बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। तो ये हमारा जैसे यहाँ पे इंस्क्रिप्शंस हैं, मंगलपट्टू, इसमें महेंद्र वर्मन के बारे में बताया हुआ है, और उसके जो अलग अलग टाइटल थे, देखो विचित्र चित्त, क्यूरियस माइंड, विचित्र, ठीक है, क्यूरियस माइंड, चित्र करपुली, tiger among the artist, Chitra Karapuli, और फिर है चैत्यकारी टेम्पल बिल्डर, तो ये इनके नाम आपके दिए जाते थे। फिर हमें पता है सीतना वसल, इसमें हमारा क्या आएगा, जैन आ, अपने उससे रिलेटेड है, जैन PAINTINGS कहाँ पे, तमिलनाडु, पुट्टुकोटई, त्रिची, थोड़ा थोड़ा याद रखेंगे। सीतना वसल जैन इतना ही याद रखना है, ठीक है। फिर हमारा आ रहा है अराईमलई, अराईमलई भी आपके जैन PAINTINGS हैं वेल्लोर में, ये आपके सीतना वसल और अराईमलई ये हमारे कहाँ पे है, तमिलनाडु से संबंधित है, ठीक है। तो ये हमारे हो जाएंगे सिमिलर टू सीतना वसल, तो ये सिमिलैरिटीज भी हैं इसमें, ठीक है। Sittannavasal plus Araimalai both are Jain. अब हम देखते हैं थोड़ा सा चोला पेंटिंग के बारे में। देखो Chera, Chola, Thanjavur painting, Vijayanagara painting, Deccan style of painting, तो थोड़ा सा मेजर डिफरेंसेस आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो अब देखो चोला में क्या है, ये बृहदेश्वरा टेम्पल तो अपने को पता ही है हिंदू, ठीक है। यहाँ पे शिव, हाँ शिव एज कैलाश, इन कैलाश और शिव एज नटराज, इनकी पेंटिंग ज्यादा आपकी करी गई है क्योंकि शैविज्म ज्यादा रहता था। विजयनगर में अगर अपन देखें अगेन यहाँ पे भी आपके Hindu god and goddesses, Vishnu, Shiv सबके बारे में ही अपन ने किया हुआ है। तो देखिए इसके जो मेजर सेंटर है, हम्पी इनकी कैपिटल होती थी, लेपाक्षी टेम्पल अपना हो गया, ठीक है। वीरू, वीरू का विष्णु एंड वीर शैव, दो हमारे मिलेंगे, वीर शैव है शिव का, ठीक है, वीरा तो वीरा इज शैव, वीरू इज विष्णु, ठीक है, वीरू इज विष्णु, ऐसा याद रखना है अपने को।
यहाँ पे देखिए हाँ अपना जो लेपाक्षी टेम्पल है, हिंदू गॉड शिव का आपका यहाँ पे है, सेकुलर है, रॉयल सीन्स दिखाए गए हैं। जैसे हम ये अपने जैसे नैरेटिव और रॉयल ये वाली जो चीजें हैं वो हमारा इधर ही मिल रही है, विजयनगर और साउथ में ही मिल रही है, ठीक है। मीनाक्षी गुड आफ्टरनून। तो ये हमारा हो जाएगा। अब इसमें देखिए लेपाक्षी है, लेपाक्षी में वीरभद्रा है, आ, शिव पुराण PAINTINGS इसमें है। बेसिकली आपको क्या ध्यान में रखना है कि आ, जैसे दस अवतार, टेन अवतार ऑफ विष्णु कहाँ पे, विरूपाक्षा में, तो वीरू इज विष्णु, ठीक है, विरूपाक्षा इज विष्णु, तो उसमें उसके बारे में बात करेगी, ये बाकी रहेंगे। अब जो नायक है हमारे, नायका, अच्छा नायका का मुझे एक टेम्पल का एग्जाम्पल बता दो, नायका आ, उससे रिलेटेड डायनेस्टी से, तो ये हमारे रहेंगे। यहाँ पे देखो महाभारत के बारे में, रामायण के बारे में इन्होंने बता रखा है। सिक्सटी पैनल म्यूरल ऑफ रामायण आपके टेम्पल पे आरकोट के आसपास इन्होंने रखा हुआ है। जो साउथ इंडिया में हमारे हैं वहां पे मेजरली आपके हिंदू डाइटीज को इन्होंने रिप्रेजेंट किया है। फिर अगर अपन और देखें ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ हमारी म्यूरल, मतलब जो आपके वॉल्स और इन सब पे करी जाती थी, जैसे आप पिथौरा राजस्थान की, मिथिला हमारे बिहार की, या फिर वर्ली, वर्ली उर्ली अपन ने क्या कहा था, महाराष्ट्र की, तो ये आपकी और हो जाएंगे, ठीक है। Pithoragarh paintings, location very very important, जो ग्रीन में है वो तो बहुत ही ज्यादा, राजस्थान, गुजरात, मिथिला कहाँ की अपनी, बिहार की, ठीक है। अब हम देखते हैं, देखिए मिनिएचर पेंटिंग, मिनिएचर पेंटिंग वाला ये जो हिस्सा है इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। कहाँ पे थी, कैसे थी, कौन सी अगेन थीम्स कौन सी थी और लोकेशन कौन सी थी, यही हमें ध्यान में रखना है। मिनिएचर क्या है, छोटे फॉर्म में रिप्रेजेंट करी जाती है, ठीक है, मतलब छोटे छोटे से होंगे और काफी चीजें उसमें दिखाई जाएंगी। तो इसमें अपन देखते हैं ज्यादा डिटेल में होता है, बाद में आपका डेवलप हुआ था स्पेशली अपना जो मुगल का इन्फ्लुएंस है और आ, बाद में ब्रिटिश इन्फ्लुएंस के टाइम पे भी ये हमारा रहेगा, ठीक है। प्रिया बता रही है मीनाक्षी टेम्पल, थोड़ा सा लेट होगी प्रिया बट ठीक है। बाकी लोग कहाँ सो रहे हो बताओ, ठीक है। हाँ मीनाक्षी टेम्पल एंड हमारा एक और कौन सा था जिसके बड़े बड़े वो थे साइड में, ठीक है। देखिए यहाँ पे इतनी डिटेल में होती है कि इवन जो ब्रश का एक सिंगल हेयर होता है वो भी आपका रिप्रेजेंटेड होता है। ये नाइन्थ सेंचुरी के बाद में अपना रहता है। देखो सबसे पहले हम देखते हैं पला, पला अपना किधर था, ईस्ट में, तो ये ईस्ट का आपका आता है नौ से ग्यारह। यहाँ पे नालंदा, विक्रमशिला, उदंतापुरी, ये सारे के सारे इसके इंपॉर्टेंट सेंटर थे। किसको रिप्रेजेंट करते हैं, वज्रयाना बुद्धिज्म। देखो जो आपका आर, आर्किटेक्चर का रहेगा वही PAINTINGS में भी लगभग सेम ही चलता रहेगा थीम्स, तो उसमें ज्यादा कुछ है नहीं क्योंकि उन्हीं का ही है। ये ज्यादा ट्रू मिनिएचर आपका नहीं है, ठीक है। कॉम्पैक्ट फॉर्म मुरल हम इसको बोलते हैं। ये अजंता से थोड़ा सा रिजेंबल करता है, अजंता में बुद्धिज्म, यहाँ पे भी अपना बुद्धिज्म, ठीक है। तो बुद्धिस्ट, जैन, हिंदू आपके मैनुस्क्रिप्ट्स वगैरह यहाँ पे पाम लीव्स वगैरह में इन्होंने बना के रखी हुई थी, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक है हमारा बुद्धिस्ट टेक्स्ट प्रजना प्रमित्र, ठीक है। It is known as earliest example जहां पे माइक्रो और मिनिएचर साइज की जो PAINTINGS है उन्होंने डेब्यू किया था, तो ये याद रख सकते हैं प्रजना प्रमित्रा। ये हमारे बनाना और कॉटन लीव्स पे आपके बनाए जाते थे। मुस्लिम इन्वेजन जैसे हमारा स्टार्ट हुआ तो ये आपके यहाँ से चले गए और नेपाल वगैरह में भाग गए थे, ठीक है, जो हमारे आर्टिस्ट थे।
पता नहीं, कोई नहीं मानी, ठीक है, चलो ये हमारा हो गया है, ठीक है। And this school was also influenced art school in Tibet and Nepal, तो वहां पे चला गया था। फिर हमारा आता है अपभ्रंशा। अपभ्रंशा में क्या याद रखना है, नंबर वन ये जैनिज्म से बिलोंग करता था, नंबर टू सोलांकी जो आपका आर्किटेक्चर वाला है वहां से, ठीक है, तो ये आप ध्यान में रखेंगे। डेवलप्ड इन द वेस्ट, पलास के इधर वेस्ट में डेवलप हुआ है, सेन स्कूल के ईस्टर्न साइड में, मतलब सेना वाले जो थे ना अपने, तो ये यहाँ पे देखिए angular faces of the object, pointed nose, protruded eyes, जैसा काइंड ऑफ हमें जो साउथ में देखने को मिलता है थोड़ा थोड़ा सा वैसा इधर भी देखने को मिलता है। ये आपके जैनिज्म में रहेंगे। गीत गोविंद, सेकुलर लव स्टोरीज इन्होंने बना रखी हैं। फिश शेप्ड आईज हैं, जैसे फिश की होती हैं, आप आ, इसमें अपना आएगा जैसे बनी थनी आएगा, उसमें भी जो आईज हैं वो फिश की शेप्ड की हैं, ठीक है। निंदिया गुड आफ्टरनून। नहीं, एक वो रामेश्वरम टेम्पल था अपना सेकंड, मीनाक्षी और रामेश्वरम, ये दो अपन ने एग्जाम्पल देखे थे, ठीक है। फिर देखिए गोल्डन पीरियड आपका सिक्सटीन सेंचुरी से शुरू हो रहा है, मतलब पंद्रह सौ के आसपास, जब आपके मुगल की पेट्रोनेज यहाँ से स्टार्ट हो गई थी। डेक्कन, मालवा, हिंदू, इन्होंने सबने पैट्रोनेज शुरू कर दिया था। तो हमारे अलग अलग स्कूल्स जो हैं, चाहे वो राजपूत स्कूल हो, डेक्कन स्कूल हो, मुगल स्कूल हो, वो हमारे डेवलप होने शुरू हो गए थे। अब हम देखते हैं मुगल्स के बारे में। देखो मुगल्स में मेजरली आपका पर्शियन इन्फ्लुएंस रहेगा। यहाँ पे कौन कौन से टाइम पीरियड में कौन कौन से पेंटर थे वो भी आपको ध्यान में रखने हैं। फेमसली कौन सी थी वो भी आपको थोड़े से ध्यान में रखने पड़ेंगे। अब देखिए पर्शियन थे बट उन्होंने खुद की भी अपनी स्टाइल डेवलप कर ली थी, ठीक है, तो ये ध्यान में रखोगे। अब इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट था वो था हमारा आपका जहांगीर। जहांगीर तक आते आते पर्शियन इन्फ्लुएंस इन्होंने ऑलमोस्ट कम कर दिया था, ठीक है। ये जो है ज्यादा लाइफ लाइक है, रियलिस्टिक सी पेंटिंग है। जैसे हमारा ब्रिटिश का जो इन्फ्लुएंस है वहां पे भी जो PAINTINGS हैं वो रियलिस्टिक पेंटिंग है। वहां पे दो तीन टर्म्स अपनी आती हैं, पर्सपेक्टिव टाइप ऑफ पेंटिंग जिसमें आपको डेप्थ दिखती है, जैसे मान लो ये ऐसे चलता हुआ सा, या फिर मतलब एक ओवरऑल सिनेरियो सा बनता है मार्केट प्लेसेस, तो परसेप्शन डेप्थ दिखती है उन PAINTINGS में, मिनिएचर ही आपकी मिलेंगी वो भी, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। यहाँ पे नेचुरल लाइफ वगैरह करी जाती थी, subjects were largely from court life, ठीक है, जैसे इन्होंने अपने वो बना रखे थे, आ, सारे के सारे बैठे हुए हैं, लाइन से बैठे हुए हैं, या फिर याद करिए चेन ऑफ जस्टिस, वो आपका पूछा भी गया है, चेन ऑफ जस्टिस किसके दौरान बनी थी बताओ, ठीक है। तो यहाँ पे इनके अलग अलग बुक्स में आपको मिलती हैं PAINTINGS, हमजा नामा, रमजा नामा, ठीक है, रजमा नामा, अक, अकबर नामा जो जहांगीर के दौरान बने थे। प्रोमिनेंस आपकी शुरू हो गई थी। हाँ, मुगल एम्पायर डिक्लाइन होने के बाद जो हमारा रीजनल है जैसे पहाड़ी और राजस्थानी, ये स्कूल हमारे डेवलप होने शुरू हो गए थे। तो आपके जो दूसरे स्कूल हैं also other school of miniature जैसे मैसूर एंड डेक्कन, ये हमारे डेवलप हो रहे हैं, ठीक है। तो अब अपन देखते हैं, जैसे देखिए आ, ये अभी ब्रीफ में है, म्यूजिक से जैसे हमारा रागमाला पेंटिंग सीजन की है, बारहमासा पेंटिंग। अब आपको इतना ध्यान में होना चाहिए कि Ragmala painting is related to what, music, Baramasa painting is related to what, आपके बारह मास यानी हमारे ट्वेल्व मंथ्स, या फिर हम इसको क्या बोलते हैं, सीजन्स, ठीक है।
Jahangir, yes absolutely right, very good. Naren, Sandeep, Priya, Anu, Ankit, Diksha, ठीक है, जहांगीर सबका सही आंसर है, वेरी गुड। अब देखते हैं हम अब मुगल के टाइम पे। देखो मुगल में अब अपन चलेंगे क्रोनोलॉजिकली। हुमायूं जैसे आया तो वो अपने साथ क्या लेके आया था, मीर सैयद अली एंड अब्दुल हमास, ठीक है, तो ये अपना था अब अब्दुल समाद, ठीक है, अब्दुल समाद, तो ये है अपने। तो यहाँ पे सबसे पहले ये देखो पर्शिया से आया था, पर्शियन इन्फ्लुएंस सबसे ज्यादा यहाँ पे ही आपको देखने को मिलता है। फिर इन्होंने पोर्ट्रेट्स बनाए, मिनिएचर पेंटिंग बनाई, तो ये दो यूनिक चीज है। पोर्ट्रेट मतलब जैसे फेस और ये सब खड़ा हुआ बना हुआ है, बैठा हुआ बना हुआ है, तो वो हमारे पोर्ट्रेट्स होते हैं, ठीक है। तो वो इन्होंने बनाने शुरू करे, यहीं से इनकी शुरुआत होती है। इसको हम बोलते हैं blend of Indian, Persian and Islamic, तीनों का ही ब्लेंड आपका माना जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखो सबसे पहला जो वर्क माना जाता है मुगल का, Tutinama, first work of Mughal school. यहाँ पे बावन स्टोरी थी, ढाई सौ मिनिएचर अकबर ने शुरू किया था। तूती याद करो, देखो तूती ए हिंद, वो स्वीट वॉइस से अपना रिलेटेड था। तो यहाँ पे है सेवेंटी टेल ऑफ पैरेट, तूती क्या है, पैरेट, तोता, ठीक है, तूती नामा, पैरेट की टेल्स के बारे में यहाँ पे बात करी गई थी। फिर देखो अकबर ने तो आ, पेंटिंग के अपने इंडस्ट्रियल जैसे इनके होते थे कारखाना, तो वो भी इन्होंने एस्टेब्लिश किए, ठीक है। इनके टाइम पे ये एक पॉपुलर आर्ट से कोर्ट आर्ट बन गया था, मतलब पॉपुलर मतलब पहले आम आदमी करते हैं, कोर्ट आर्ट मतलब अब आप को पैट्रोनाइज कर रहे हैं हमारे ये, मतलब जो भी आपके रूलर रहेंगे। अब अकबर के टाइम पे आपके कौन कौन से हैं, देखिए जमशेद, बसवंत, दसवंत, केशुदास, ठीक है, ये याद रखेंगे हमारा एटलीस्ट मीर सैयद अली, अब्दुल समाद हुमायूं के टाइम पे है, ठीक है, सबके याद रखते हैं। हमजा नामा, दस्ताए अमीर हमजा, ये आपकी अकबर की ही है अगेन, ठीक है, तो दोनों को ही आपको ध्यान में रखना है। इन्होंने कमीशन किया था अपने, उसको चौदह साल लगे थे इन PAINTINGS को बनाने के लिए। ये आपके हो गए हैं इधर। अब देखो सबसे ज्यादा जो प्रोमिनेंस आपकी PAINTINGS की रही वो रही आपके जहांगीर के दौरान। बट अगर अपन आर्ट एंड आर्किटेक्चर में बात करें तो सबसे ज्यादा प्रोमिनेंस हमारी शाहजहां, ताजमहल के कंटेक्स्ट में उसका आंसर जाएगा, तो वो चीज भी आपको याद रखनी है। पहला मुगल रूलर था जहांगीर जिसने गैलरीज, आर्ट ऑफ गैलरीज आपकी स्टार्ट करी थी, पर्शियन इन्फ्लुएंस देखा जाता है, ठीक है। इसका जो फेमस पेंटर है वो कौन सा है, मंसूर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और बिशन दास, मंसूर और बिशन दास, ठीक है, मंसूर बिशन दास, ये दोनों ही दोनों नाम याद रखने हैं जहांगीर के। हाँ, इसने देखो साइबेरियन क्रेन, बंगाल फ्लोरिकन, तो ये भी इन्होंने पेंटिंग बनाई थी, and he himself was very good painter, ठीक है। इन, इनकी दो पेंटिंग ये है, मंसूर की है ये, but Bengal Siberian crane, Bengal florican. फिर इसके बाद आपका है शाहजहां, शाहजहां और औरंगजेब तक आते आते पेंटिंग थोड़ी सी डिक्लाइन होने लग गई थी, तो क्वालिटी भी डिक्लाइन होने लगी, पेट्रोनेज भी बंद कर दिया, तो अब आपके रीजनल स्कूल डेवलप होने शुरू हो जाएंगे। थोड़ा सा मोटा मोटा हाँ मेजर हम मुगल का देख लेते हैं। देखिए पर्शियन इन्फ्लुएंस है, यस, रियलिस्टिक है, पोर्ट्रेट्स हैं, early painting were offshoot of manuscript paintings, लाइन ड्राइंग वगैरह करी जाती थी, आर्किक लाइंस हैं, कर्व्ड आर्क लाइंस ऐसी आपको मिलेंगी, ठीक है। रियलिस्टिक पोर्ट्रेट्स हैं, रिलीजियस थीम उतनी नहीं है, जैसे क्योंकि हम जानते हैं आ, मुस्लिम रिलीजन में हम रिप्रेजेंट भी नहीं करते, गॉड को भी रिप्रेजेंट नहीं करते, तो इनके यहाँ पे या तो ट्रीज मिलते हैं, हमारे एनिमल्स ज्योमेट्रिकल फॉर्म्स में मिल सकते हैं, तो वो अपने ज्यादा रहते हैं, ठीक है। तो मैं गुड आफ्टरनून, चलो ठीक है, तो ये अपना हो जाएगा। अब देखिए रिलीजियस थीम नहीं है, बट जो राजपूत वाले हैं हमारे, वहां पे हमारी रिलीजियस थीम रहेंगी, स्पेशली जो हमारा कृष्णा और इनका है, ठीक है, तो ये आपका रहेगा। अब देखिए मुगल एंड राजपूत मिनिएचर का हम अगर डिफरेंस देखें, राजपूत और पहाड़ी आपके मुगल से ही निकले हैं। मुगल सेकुलर है, राजपूत पहाड़ी रिलीजियस है। मुगल की थीम्स आपकी जनरल रहेंगी, जबकि राजपूत की रिलीजियस है, राधा कृष्ण की है, गीत गोविंद की है। तो आर से राजमाला पेंटिंग राजपूत की रिलीजियस, पहाड़ी भी यही सारे रहेंगे, तो आप आर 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 से याद कर लेंगे। राजमाला भी इनकी है, राजपूत भी है, रिलीजियस भी है, सारे इसी के अंडर आपके आएंगे। फिर देखिए अगर कलर्स के कंटेक्स्ट में देखें तो स्टार्क डिफरेंस, जैसे मुगल्स में म्यूटेड कलर, मतलब उतना आ, ज्यादा हम कलर्स को यूज नहीं कर रहे हैं, जबकि राजपूत में बोल्ड प्राइमरी कलर्स आपके यूज करे जाते थे एब्स्ट्रैक्ट लुक देने के लिए, मतलब काफी प्रोमिनेंट रहते थे। मुगल में इन्फ्लुएंस है पर्शियन स्टाइल में, राजस्थानी में आ, जो अपना स्कूल है यहाँ पे लोकल इन्फ्लुएंस है, चाहे आप राजस्थान की बात कर लो या फिर हमारे राजपूत की बात कर लो, तो हमेशा अपना लोकल इन्फ्लुएंस रहेगा। मुगल में ये एक रॉयल आर्ट है, और जबकि राजस्थानी और ये लोकल पे डेवलप हुआ है तो लोकल आर्ट रहेगा, ठीक है। Jahangir picture in Sufi dress, yes Naren, ठीक है। एनसीईआरटी में बहुत सारे एग्जाम्पल PAINTINGS के दे रखे हैं, जैसे आ, एक वो शेर और उसका है ना वो साथ में कर रहे थे, वही वो चेन ऑफ जस्टिस की जो मैं बात कर रहा था। तो एनसीईआरटी की PAINTINGS जो जो दे रखी हैं एटलीस्ट वो अपने को सारा पता होना चाहिए, ठीक है। फिर देखो राजस्थानी और राजपूत में अपन देख लेते हैं। सम कंसिडर ये जो आपके हैं मतलब दोनों ही सेम है, ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता, बट हम आ, मानते हैं कि जो राजपूत हैं वो राजस्थानी और पहाड़ी का कॉम्बिनेशन है, क्योंकि दोनों में ही आपका निकला है वो, ठीक है, तो ऐसा माना जाता है। मारू गुर्जर पेंटिंग एक कलेक्टिव टर्म यूज करी जाती है। मारू गुर्जर आपका राजस्थान का जो जितने भी स्कूल है उनके लिए ये यूज करी जाती है। यहाँ पे देखिए अगेन अपने दो ही चलेंगे, कोटली रहेगा, हाँ कोटली स्टाइल या फिर लिटरेरी जो अपने ये रहते हैं। यहाँ पे पोर्ट्रेट्स आपके बनाए जाते थे। दो मेन फैक्टर आपके रहे, एक तो पहला जैसे कमर्शियल कम्युनिटी ऑफ राजपुताना, तो इकोनॉमिकल प्रोस्पेरिटी के लिए ये अपना रहेगा। सेकंड रिवाइवल ऑफ वैष्णविज्म, तो भक्ति कल्ट और ये सब था, तो इनकी जो थीम्स थी वो सारी की सारी यही है, विष्णु, कृष्णा और राधा कृष्णा, सारे के सारा वही बेस रहेगा। अब अगर इस मैप में अपन देखें तो यहाँ पे देखो आ, अगर आ, जैसे अलवर और ये जो आसपास है यह है द्वांदर स्टाइल, ठीक है, द्वांदर स्टाइल। फिर यहाँ पे अपना है मारवाड़, ठीक है, जोधपुर, आ, मारवाड़ में ही अपना किशनगढ़ भी आएगा। नीचे है अपना मेवाड़ स्टाइल, फिर यहाँ पे आएगा बूंदी स्टाइल।
सब में थोड़े थोड़े से डिफरेंस देखेंगे, ज्यादा डिफरेंस नहीं देखेंगे। देखिए हर राजपूत किंगडम डिस्टिंक्ट स्टाइल इनकी बनती जा रही थी, बट कुछ कॉमन फीचर क्या थे, रामायण, महाभारत, कृष्ण और ब्यूटीफुल लैंडस्केप, ह्यूमन, ये वाली जो पेंटिंग थी वो ये यूज कर रहे थे, ठीक है। फोर प्रिंसिपल स्कूल आपके यहाँ पे अपने डेवलप हुए हैं, कौन कौन से, देखो मेवाड़, मैंने याद कैसे किया था, मे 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 बकरी मे मैं गाना गाती है, ठीक है, तो या मैं गाना गाता हूँ, कैसे ही कर लो। तो यहाँ पे रागमाला पेंटिंग जो है वो आपकी मेवाड़ से आएंगी। मारवाड़ में आपके किशनगढ़, बीकानेर, किशनगढ़ याद रखना है। सवाल आपसे क्या पूछा गया था, किशनगढ़ जो स्कूल है वो किसका अंडर आएगा, तो अपना मारवाड़, ठीक है। हाड़ौती यहाँ पे आपका कोटा, बूंदी, झालवाड़ रहेगा। धुआंधार में अपने आम्बेर और जयपुर आएंगे। देखो अब अपन देखते हैं मेवाड़ वाला, मैं गाना गाता हूँ तो हमारे कौन से इसमें मिलेंगे, राजमाला पेंटिंग, ठीक है। 1600 से 1700 के बीच में दो मेजर नाम है हमारे यहाँ पे, राणा कुंभा एंड राणा सांगा ने अर्लियर इसके पैटर्न पैटर्न जो रहे वो दोनों रहेंगे, राणा सांगा एंड राणा कुंभा। तो यहाँ पे देखो ये जो रिप्रेजेंटेशन है मेवाड़ स्कूल का ये रहेगा, ठीक है। Immediate region of the development की जो आर्टिस्ट है धीरे धीरे माइग्रेट करने लग गए थे, तो कहां से कहां तक, मांडू से मेवाड़ में आ गए थे आफ्टर जो इनके राज बहादुर थे रूलर, उनको मुगल ने डिफीट कर दिया था। अब यहाँ पे जो मेल और फीमेल है, देखो हर जगह पे राजस्थान वाले में ये एक कॉमन सी चीज रहेगी, नाक बड़ी सी, आंख ऐसी, शार्प फीचर्स जैसे राजस्थानी लोग होते हैं, ठीक है। Long nose, oval shaped faces, elongated fish like eyes, influence of Apabhramsha, ठीक है, जो हमने देखा था जैन और सोलंकी वाला, तो उसका इस पे इन्फ्लुएंस है, ओके। अब हम देखें, जैसे देखिए मुगल इन्फ्लुएंस डेलिबरेटली अवॉइडेड, तो यहाँ पे जो हमारी जैसे रागमाला PAINTINGS आ रही हैं ये हालमार्क माना जाता है इसका, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आ, इन्होंने इंडियन राग्स को पिक्टोरियल फॉर्म में रिप्रेजेंट किया है, सारे गामा पादानी सा व्हाटएवर, ये इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वो उसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब म्यूजिक को भी आपने पेंटिंग में लेके आया। तो ये कॉन्फ्लुएंस आपको दिख रहा है दोनों का। यहाँ पे कृष्णा की लाइफ ज्यादा इन्होंने प्रेजेंट कर रखी है। फिर देखो पिचावी, ये है नाथवाड़ा, ठीक है, पूजा गुड आफ्टरनून। तो ये हमारा आता है नाथवाड़ा पेंटिंग में। पिचावी में मेन चीज क्या है कि क्लोथ पे बनाई जाती है, ठीक है। टेम्पल ऑफ नाथवाड़ा में आपको मिलेंगे कृष्णा अगेन, तो यहाँ पे अगर तुक्का लेना है तो कृष्णा के हिसाब से ही चलेगा, ठीक है। कृष्णा और इन सब की पेंटिंग रहेंगी, विष्णु और इनकी, ठीक है। तो ये अपना हो जाएगा। अगला अपन देखते हैं, देखिए आप पर्पस क्या था पिचावी का, आपका जो कृष्णा की स्टोरीज है इलिटरेट लोगों को बताना, ठीक है। सुमन गुड आफ्टरनून। अगला देखो मारवाड़, ठीक है, मारवाड़ में अपना कौन सा आ रहा है, किशनगढ़, सेम ही मान के चलेंगे, ठीक है। तो किशनगढ़ में आपकी कौन सी पेंटिंग थी, बनी थनी। तो दोनों ही तीनों ही चीजें आपको कंटिन्यूअसली याद रखनी है। वर्ल्ड फेमस किशनगढ़ इसी के अंदर आएगा, बीकानेर और ये सब, ठीक है। ये किसके अंडर था, सावंत सिंह, पैट्रोनेज ऑफ महाराजा सावंत सिंह।
राधा और कृष्ण की पेंटिंग है, हिंदू पेंटिंग है, राधा कृष्ण की इलोंगेटेड फेस। ये देखो, ये जो आपकी पेंटिंग दिख रही है, तो यहाँ पे आईलिड जो है वो ड्रूप्ड है, मतलब नीचे की तरफ है। वन, इसको क्या बोला जाता है, आपका निकनेम क्या है, मोनालिसा ऑफ इंडिया, ठीक है। <laughs> तो एक थोड़ा सा और बता देता हूँ फनी सा, फनी क्या है, मतलब जब मैं थोड़ी पेंटिंग या फिर आर्ट में था स्कूल के टाइम पे, तो I made this, ठीक है, थोड़ी सी फनी बनी थी, बट हाँ I tried कि हाँ इसको बनाया जा सके। इसकी फोटो देख के एनसीईआरटी में थी शायद, ठीक है। हाँ, drooping eyelids, pointed nose, chin, transparent ओढ़नी इसने पहन रखी है, ठीक है। हाँ, कर्ल्ड लॉक ओवर ईयर्स ये आपको दिखेंगे। तो ये हमारी बनी थनी, मतलब ऐसा बोला जाता है कि वुमेन इस स्कूल से ज्यादा कहीं भी इतनी ब्यूटीफुल जो इतने इस स्कूल में रिप्रेजेंट कर रखी है, कहीं भी आपके रिप्रेजेंट नहीं कर रखी, सो ब्यूटीफुली, ठीक है। ऐसा माना जाता है। मुस्लिम की ओढ़नी है, मोस्ट स्ट्राइकिंग आपका क्या रहेगा, किशनगढ़, बनी थनी जिसको मोनालिसा माना जाता है। गोल्ड का भी आपका यूज किया गया है, ये चीज आप याद रखेंगे। फेमस पेंटर कौन है इस स्कूल का, निहाल चंद, ठीक है। गोल्ड का आपका यहाँ पे यूज आएगा और फिर हमारा आएगा तंजावुर वाली जो पेंटिंग आपकी रहेंगी वहां पे। फिर देखो हड़ौती, हड़ौती में कौन सा आएगा, बूंदी और कोटा। कोटा फेमस है एलन से, तो वहां पे अपन याद में रखोगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक ये मैंने बनाई थी, <laughs> इसको देख लो, ठीक है। अब देखो कोटा वाली जो है बूंदी और ये, तो यहाँ पे भी again large eyes, long neck सबकी वैसी होती है, पॉइंटेड नोज, ठीक है। ये हमारा चुनार रीजन में है, राजस्थान के develop during Raja Surjan Singh, close association with Mughal रहता था। कृष्णा की लाइफ सेम सेम, सब कुछ सेम। ह्यूमन फेसेस थोड़े से राउंड होते थे, जैसे ये पेंटिंग बना रखी है, एक स्काई है, बर्ड्स हैं, आदमी यहाँ पे बैठे हुए हैं, ठीक है। तो मतलब इस टाइप की सी पेंटिंग होते हैं, थोड़ा थोड़ा खाली स्पेस भी आपको दिखेगा बीच बीच में, ठीक है। तो ये हमारा, इनकी है ये चित्रशाला, तो ये है चित्रशाला का, उमेद सिंह के दौरान बनाई गई थी। दी मोस्ट फेमस एग्जाम्पल आपका रहेगा चित्रशाला। कोटा वाली में देखो, कोटा में ब्लेंड है, ब्लेंड किसका, मुगल्स का, मुस्लिम और हिंदू दोनों का ही इन्फ्लुएंस है आपका कोटा PAINTINGS में, कंसिडरेबल मुगल इन्फ्लुएंस एंड दोनों ही Muslim style and the Hindu style. फिर हम अगर देखें धुंधर पेंटिंग, ये हमारा जयपुर शेखावटी वाला जो रीजन है, अलवर जयपुर उसके आसपास वाला जो रीजन है, वहां पे अपन क्या बोलते हैं, धुंधर पेंटिंग। इसमें अपना क्या आ रहा है, आम्बेर स्कूल ऑफ पेंटिंग, ठीक है। आम्बेर में अगर अपन देखें, देखिए रूलर ऑफ आम्बेर का था, इसके मुगल के साथ अच्छे खासे रिलेशन थे, नेचुरल, ठीक है, म्यूचुअल थोड़ा सा सॉरी म्यूचुअल कल्चरल एक्सचेंज हुआ। यहाँ पे कौन कौन सी आ रही है, कृष्ण लीला, राग रागिनी, नायिका, elephant riding, horse riding, camel riding, क्योंकि हमारे राजा यही करते थे राजस्थान के कंटेक्स्ट में, तो इन्हीं के ही पेंटिंग बनेंगे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा दिमाग ऐसे भी रखना है कि आसपास का जो सौदा चल रहा है उसी की ही पेंटिंग आपकी बनेगी और राजा का तो इन्फ्लुएंस रहेगा ही। ऐसे ही अगर हम देखते हैं जयपुरी स्टाइल ऑफ पेंटिंग, तो यहाँ पे भी अगर अपन देखें आ, ये सिर्फ रॉयल से ही नहीं थी, ये आपका लोकल में भी इसका इन्फ्लुएंस रहेगा। तो यहाँ पे देखो लाइफ साइज पोर्ट्रेट्स, बड़े बड़े रिप्रेजेंटेशन ऑफ द मिथ्स, राग, ठीक है, ब्राइट कलर और काफी ऑर्नेट आपका बैकग्राउंड है। Man and women appear in proportion and clean shaven दिखाए गए हैं। अट्रैक्टिव फेसेस इन्होंने बनाए हैं जयपुर वाले में, ठीक है। तो मोटे मोटे तौर पे ये याद रखेंगे। फिर देखो शेखावटी, यही वाला आपका रीजन है, कौन सा है? दिल्ली, बीकानेर और जो जयपुर वाला अपना रीजन है, ठीक है। वहां से जयपुर से आगे अपन बीकानेर अजमेर की तरफ जाते हैं तो वो अपना शेखावटी होता है। यहाँ पे इन्होंने जो आपकी हवेलीज हैं, हवेलियों की पेंटिंग भी बना रखी है और हवेलियों पे दीवारों पे भी पेंटिंग बना रखी है। मॉडर्न इन्फ्लुएंस भी देखने को मिलता है, जैसे जो वॉल्स हैं उनको कैनवस की तरह यूज किया है, वहां पे ट्रेन, बाईसाइकिल, एरोप्लेन, ये भी इन्होंने पेंटिंग करी है, ठीक है। तो ये हमारा रहेगा, जैसे ये आपको दिख रहा है तो ये ऐसे, ये साइकिल दिख रही है इधर, तो साइकिल की पेंटिंग भी इन्होंने बना रखी है, ये शेखावटी, ठीक है। फिर देखो पहाड़ी, पहाड़ी जितने भी रहे, मतलब जैसे चाहे जम्मू एंड कश्मीर वाला मान लो, हिमाचल वाला मान लो, सिक्किम वाला मान लो, love paintings, Krishna and Buddhist, यही तीनों में से कोई ना कोई रहेगा। अब देखो it is an umbrella term, जो भी हमारे हिमालयन हिल्स के रहेंगे वो इसी के अंडर आ जाएंगे, जैसे बसोली, मनकोट, नूरपुर, चंबा, कांगड़ा, ठीक है, गुलेर, मांडी, और ये सारे के सारे इसी में आते हैं। मेनली ये क्या है, मिनिएचर हैं, ये डेवलप हुए थे जम्मू एंड कश्मीर टू अल्मोड़ा गढ़वाल तक सारे के सारे। बोल्ड और इंटेंस है आपकी बसोली, अभी थोड़े से सारे ही देखेंगे, ठीक है। वहां से लेके जम्मू, मतलब जो जम्मू एंड कश्मीर की बोल्ड एंड इंटेंस है, वहां से हमारी डेलिकेट एंड लिरिकल कांगड़ा, मतलब कांगड़ा थोड़ी सी अलग है, थोड़ी सी डेलिकेट है, जबकि जम्मू एंड कश्मीर वाली थोड़ी सी आपकी बोल्ड है। तो एक ट्रांजिशन सा रहेगा, धीरे धीरे थोड़ा सा डेलिकेट होता जा रहा है, ठीक है। तो ये हमारा रहेगा। तो ऐसा देखने को मिलता है। इन्फ्लुएंस किसका है? राजपूत स्कूल का, क्योंकि राजपूतों से ही ये हमारी निकली है। मुगल का भी थोड़ा थोड़ा इन्फ्लुएंस है। मेजरली जो यहाँ पे हमारी थीम्स हैं वो है लव एंड डिवोशन की, ठीक है। शुरू में भी फ्रेस्को हवेली पेंटिंग, यस, ठीक है, ये आपकी हो गई। देखो अब लव वाला तो सारा हाँ, सीन चल ही रहा है। देखो बसोली, इनके बारे में एक एक दो दो चीज ही याद रखेंगे, ज्यादा कुछ नहीं। बसोली कहाँ से है? राधा कृष्ण की है, जम्मू एंड कश्मीर है। फर्स्ट स्कूल ऑफ पहाड़ी माना जाता है। पॉपुलर वर्क ऑफ रास मंजार, ये मत देखो, गीत गोविंद, देवी सीरीज इन्होंने बनाई, बस इतना ही याद रखना है। Radha Krishna, Jammu and Kashmir, emotions represent करे हुए। गुलेर कहाँ की है? हिमाचल प्रदेश की, कांगड़ा वैली, गीत गोविंद का इसमें बनाया गया है, ठीक है। नयन सुख इसके फेमस पेंटर हैं आपके, इसके गुलेर के, ठीक है। फिर देखो आ, बसली, गुलेर एंड कांगड़ा, बसली जेएनके, गुलेर हिमाचल, और फिर हमारा कांगड़ा आएगा। कांगड़ा अगेन मिनिएचर है, मुगल्स का इन्फ्लुएंस है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये माना जाता है कि मुगल और पहाड़ी दोनों का ही यहाँ पे इन्फ्लुएंस है। एंड बसोली और गुलेर जो अपने दोनों हैं उनसे ही ये निकला है, ठीक है। तो ये अपना ऐसा रहेगा कि बसोली और गुलेर से आपका क्या निकला है, कांगड़ा। ये आपके नेचुरलिस्टिक है, फ्रेश कलर से बनाए जाते हैं, आर्टिफिशियल पेंट इसमें कोई भी यूज नहीं कर रखा। अगेन देखो गीत गोविंद, राधा कृष्ण, लव, ऊपर वाले सारों में ही क्या कॉमन चल रहा है, गीत गोविंद, राधा कृष्ण और लव वाली पेंटिंग सारी चल रही है। नायक नायिका, जैनित जो है संसार चंद के टाइम पे गई थी, कोई नहीं, नयनसुख एंड फट्टू ये दोनों इसके हैं, ठीक है। फिर हम अगर आते हैं नीचे की तरफ, देखो डेक्कनी जो हमारा साउथ का है, तो वहां पे मेजरली हमें कौन कौन से मिल रहे हैं, हाँ जैसे देखो इसमें तीन है major, Deccan, Mysore and Thanjavur school. किसके अंदर डेवलप हुए, अहमदाबाद, बीजापुर, गोलकोंडा, इन तीनों को ही अपन बोलते हैं डेक्कन स्कूल। देखिए शुरू में थोड़ा थोड़ा सा इन पे नॉर्थ का भी इन्फ्लुएंस रहा है, बट इनका भी अपना यूनिक रहेगा। जैसे प्री मुगल पेंटिंग जो मालवा वाली है तो उनकी ड्रेसिंग स्टाइल इन्होंने ली, नॉर्थ का इन्फ्लुएंस है। साउथ में विजयनगर अपना डेवलप हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, this school was rather known for mural paintings not the miniatures. तो मुरल ज्यादा है, मिनिएचर उतनी हमारी नहीं है। ओरिजिन बीजापुर में हुआ, लेटर हमारा गोलकोंडा में भी ये हाँ आपका देखो बीजापुर, अहमदाबाद, गोलकोंडा, बीजापुर से शुरू होकर बैग, हाँ गोलकोंडा में ये आपका फ्लरिश हुआ है। ओके, यहाँ पे जो डेक्कनी स्कूल है मुगल का उतना इन्फ्लुएंस नहीं है। आ, साउथ में आपने काफी चीजें यही देखी है हमने कि उतना इन्फ्लुएंस, चाहे मुगल की बात कर लो चाहे फॉरेन इन्फ्लुएंस की बात कर लो, उतना देखने को नहीं मिलता है। लेटर ऑन थोड़ा थोड़ा सा दिख जाएगा, क्योंकि आज जब मान लो औरंगजेब ने अपना पैट्रोनेज कम किया तो काफी कुछ इधर उधर शिफ्ट हो गए थे, तो तब थोड़ा सा दिख रहा है। गोलकोंडा PAINTINGS में देखे कुतुब कुतुब शाही वाली जो है पर्शियन PAINTINGS की है, ईरानियन आर्ट इसमें है। अब हम देखते हैं मॉडर्न आर्ट इन इंडिया। देखो मॉडर्न आर्ट में सबसे इंपॉर्टेंटली जैसे अबिंद्रनाथ, रविंद्रनाथ, ठीक है, और जो इन्होंने आ, अपना आर्ट स्कूल डेवलप किया था। वाटर PAINTINGS आपको ध्यान में रखना है, राजा रवि वर्मा याद रखना है, एस एच राजा याद रखना है। शुरू में भी हमने थोड़े से देखे थे, अब इसको थोड़ा देख लेते हैं। देखो 1857 के बाद कलकत्ता, मद्रास, बॉम्बे में ऑयल कलर्स यूज करे, वाटर कलर्स यूज करे, ड्राइंग करी, पेंटिंग करी। अर्ली स्टाइल यहाँ पे मॉडर्न में कौन सी आएगी, कंपनी स्कूल, ठीक है, या फिर हम इसको बोलते हैं कंपनी कलम, कंपनी कलाम या कंपनी कलम, ठीक है, ये वाली हमारी PAINTINGS होती है। तो ये हमारा कंपनी स्कूल ऑफ पेंटिंग। देखिए राजा रवि वर्मा की थी शकुंतला, ये है जटायुवध। तो यही थे फर्स्ट मॉडर्न आर्टिस्ट। पर्सपेक्टिव जो मैंने आपको बताया, डेप्थ आपको दिखेगी पेंटिंग में, पर्सपेक्टिव, पर्सपेक्टिव ऑयल मीडियम यूज किया, ह्यूमन मॉडल्स, ठीक है, मॉडल्स को बिठा के ये पेंटिंग बनाते थे। और ऐसा अगेन वो हमारा क्या बोला जाता था, भगवानों को घर तक लेके गए थे, ठीक है, कंट्रोवर्शियल भी था तो वो भी चलेगा, ठीक है। तो ये हमारा रहेगा illustrated Hindu god and goddesses, wide scale, accessible to the common man, और इनको बोला जाता है ओलियोग्राफ, क्योंकि ऑयल पेंटिंग भी आपकी रहती है। रामायण महाभारत से इन्होंने सारा का सारा अपना बनाया है। कंपनी स्कूल में क्या रहेगा, इंडो यूरोपियन एलिमेंट रहेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखो लैंडस्केप, लैंडस्केप जैसे अपन फोटो खींचते हैं लैंडस्केप्स की, वैसी पेंटिंग, जैसे माउंटेन्स की पेंटिंग, ठीक है, मार्केट प्लेस की पेंटिंग, तो वो सब गंगा घाट की पेंटिंग बना दी, वो सारे के सारे। वाटर ऑयल कैनवास ये तो सारा चलेगा ही।
Company Kalam was not a pan Indian phenomena, ये चीज याद रखेंगे, क्योंकि वो सारे इंडिया में थे भी नहीं, और जहां जहां ब्रिटिश इन्फ्लुएंस था तो वहां पे हर जगह जरूरी भी नहीं है कि पेंटिंग डेवलप हो पाए। कहीं अगर आपको ऐसा लगे कि कंपनी है तो हर जगह रहेगा, नहीं, it was not a pan Indian phenomena, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आ, कुछ कुछ जैसे अपने अर्ली पोर्ट टाउन प्रेसिडेंसी में डेवलप हो गई थी, सेवक राम, ईश्वरी प्रसाद, गुलाम अली खान, इसमें और भी थे अपने, ठीक है, उतना याद नहीं रखेंगे। नेशनलिज्म का जब चल रहा था तब भी हमारा PAINTINGS के थ्रू इन्होंने काफी कुछ किया था। नाइनटीन सेंचुरी नेशनलिज्म में भी इंस्पायर किया, ठीक है, जैसे हड़प्पा के टाइम की इन्होंने PAINTINGS बनाई, अजंता, नंदलाल बोस, ये कुछ एग्जाम्पल है, बस कुछ नहीं। फिर हम देखते हैं हमारा राजा रवि वर्मा, ठीक है, ये प्रिंस ऑफ ट्रावनकोर थे, इन्होंने ऑयल आपका यूज किया था। और फिर हमारा जैसे यहाँ पे भारत माता की पेंटिंग अभी आगे आएगा, आ, किसने बनाई थी बताओ, जब तक आगे आता है तब तक आप लोग बताओ भारत माता की पेंटिंग किसने बनाई। देखिए ये हमारा है बंगाल स्कूल, बंगाल में अपने कौन है, हेवल, कुमारस्वामी, अबिंद्रनाथ टैगोर, गजेंद्रनाथ टैगोर, ए के हैदर, जमिनी रॉय, इसको बोलते हैं न्यू स्कूल, मतलब न्यू स्कूल। यहाँ पे शेडिंग टेक्निक्स आपकी स्टार्ट हो गई हैं, जैसे जापानीज में वाटर वाला था, शेड्स भी इन्होंने यूज करना शुरू कर दिया था, ठीक है, कैनवस वाटर कलर्स ये यूज करते थे, यही आप याद रखेंगे। अबिंद्रनाथ टैगोर की हमारी है ये भारत माता की पेंटिंग दिख नहीं रही है, बट इसमें देखो इन्होंने जैसे भारत माता के हाथ में, एक हाथ में दे रखा है राइस, चार हाथों में चार चीजें हैं, राइस मतलब अन्न को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बुक जो शिक्षा को रिप्रेजेंट कर रही है, माला मतलब मेडिटेशन और इन सबको, फिर व्हाइट कलर इन्होंने यूज किया है, तो ये हम ध्यान में रखेंगे थोड़ा सा, ठीक है। इनकी ज्यादातर जैसे पुराण का इन्फ्लुएंस होता था, क्लासिकल लिटरेचर का, अबिंद्रनाथ ने जो जापानीज टेक्निक का इन्फ्लुएंस एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, वाटर कलर्स आपके आए, इन्होंने भारत माला बनाई जिसमें देखो सैफरन कलर का इनका रोब है, और बुक है, माला है, राइस है, व्हाइट क्लोथ है। व्हाइट क्लोथ सिंबलाइज किसको करते हैं अलग अलग, शिक्षा, दीक्षा, अन्न एंड वस्त्र। व्हाइट क्लोथ वस्त्र को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। Abindranath, yes, good afternoon Nidhi, चलिए ठीक है, तो ये हमारा हो जाएगा। अब देखिए जो हमारे ये थे अबिंद्रनाथ, इनकी और भी कुछ फेमस PAINTINGS आती हैं हमारी, जैसे ताजमहल, अरेबियन नाइट्स, ठीक है, इन्होंने शाहजहां की एक पेंटिंग बनाई थी looking towards Taj Mahal and Arabian Nights. Arabian Nights का अपना कौन सा सीरियल आता था बताओ, बताओ भाई, अरेबियन नाइट्स। फिर देखिए गजेंद्र नाथ टैगोर, हाँ सॉरी गजेंद्र नाथ टैगोर, इनकी कौन सी है, हिमालयन ब्राइड, इतना डिटेल में याद नहीं रखेंगे। Gajendra Nath Tagore founder of Indian Society of Oriental Arts, Japanese influence है, फ्रेंच स्टाइल, क्यूबिज्म, क्यूबिज्म क्या है, क्यूब, ठीक है, ज्योमेट्रिकल फिगर्स आप बना रहे हैं, भाई भाई हैं, काम कर रहे थे, इन्फ्लुएंस मतलब मॉडर्न आर्ट आपका आ रहा है। फिर और एक दो एग्जांपल, नंदलाल बोस, ठीक है, इन्होंने नेशनलिस्टिक PAINTINGS आपकी बनाई थी। अबिंद्रनाथ इंस्पिरेशन कहाँ से ली, अजंता से ली, ठीक है।
मोटा मोटा आप देखिए, हाँ ऐसा भी माना जाता है ओरिजिनली जो पेंट किया था इंडियन फ्लैग को वो किया था नंदलाल बोस ने। आ, यहाँ पे जो बोस है नंदलाल बोस, उन्होंने 1930 में गांधी की एक फेमस पेंटिंग आती है ब्लैक बैकग्राउंड में व्हाइट गांधी, वो जो बना रखा है ना वो इन्होंने ही बनाया था। देखिए black on the white linocut print walking with the staff, ठीक है, वो ऐसा ऐसा दिखता है, वो उन्होंने ही बनाया था, ठीक है। फिर देखो अलग अलग है, ये अपने काम का नहीं है, काम का नहीं है, काम का नहीं है। अमृता शेरगिल, अमृता शेरगिल ने भी बहुत सारी बनाई थी, वन ऑफ द फेमस। इनके देखिए एक दो example, young girl, bright toilet, ठीक है, कोई नहीं। फिर हमारा आते हैं रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर भी देखो सारे भाई ही पेंटर थे और लिखते भी थे, लिटरेचर भी करते थे, और कोई काम नहीं होता था तो करते ही थे, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा। He was neither a revivalist nor a modernist, थोड़ा सा डिटेल में है, इंडिविजुअलिस्टिक PAINTINGS पे ज्यादा रहता था, ठीक है, अपना खुद का उन्होंने स्टाइल डेवलप किया था। आ, एक स्टूडियो एस्टेब्लिश किया था इन्होंने जिसको क्या बोलते थे, विचित्र। और हमारे कौन से एग्जाम्पल हैं, एस एच राजा, एफ एन सोंजू, ठीक है, ये अपन ने पहले भी देखे थे। एस एच राजा की एक पेंटिंग है राजा बिंदु, ठीक है, एक बिंदु सा है और मॉडर्न आर्ट है, डोंट नो। अरे अलिफ लैला, अलिफ लैला, अरेबियन नाइट्स, ठीक है, याद आया अब कुछ? सीरियल नहीं देखते बचपन में तो सब सीरियल देखते हैं यार, जवानी ही है जिसमें आग लगती है <laughs> सारी चीजें बर्बाद हो जाती हैं जवानी में, और बुढ़ापे तक आते आते किसी काम के नहीं रहते, ऐसे ही जीवन चला जाता है। That is so so it makes me wonder sometimes a lot कि कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, ठीक है, will talk about it someday. अच्छा चलो शाम को बात करेंगे उसके बारे में, ठीक है। यहाँ पे देखो तैयब मेहता, तो इनकी भी कुछ कुछ पेंटिंग चल रही है, बस अपने को इनमें कुछ नहीं करना, ठीक है। आफ्टर इंडिपेंडेंस दो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन हमारे आए थे, जैसे नेशनल गैलरी आपका है, ललित कला अकेडमी है, ठीक है, ये ट्रायनियल तीन साल में एक फेस्टिवल ऑर्गेनाइज करता है, दैट्स इट। देखो अब हम आते हैं, ये आपका मोटा मोटा हो गया अदर स्कूल एंड स्टाइल। यहाँ पे ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, जैसे अपभ्रंशा, इसमें बस वही कौन सी लोकेशन है वो अपने को बताना है, कौन सी थीम है, बस दैट्स इट, ठीक है। मोटी मोटी थीम्स का आइडिया आपको लग जाएगा। ऊपर की तरफ लव है, कृष्णा है, बुद्धिज्म भी है। इधर वाले में भी देखो आ, कृष्णा तो सब जगह चल ही रहा है, मतलब सेंटर में भी चल रहा है, नीचे भी चल रहा है, विष्णु, ठीक है, और इस टाइप से शार्प है, राउंड है, इस टाइप से थोड़ा सा ध्यान में रखना है। ईस्ट में हमारा बुद्धिज्म है, वज्रयाना है, ठीक है, अलादीन, ठीक है।
फिर न्यूज देखो। <laughs> हाँ फिर न्यूज देखो। देखो अपभ्रंशा, ये हमारा जैन है, विष्णु की थी, बस इतना सा याद रख सकते हो। Western and central India, subject क्या है, Jain and Vaishnavite. Pointed nose, ठीक है, क्योंकि सेंट्रल और इसमें है। फिर देखो चेरियाल स्कूल ऑफ पेंटिंग, ये जो चेरियाल है ये वारंगल डिस्ट्रिक्ट में है, आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो आंध्रा में आपकी एक तो कलमकारी आ रही है, एक आ रही है चेरियाल, ठीक है, Cheriyal modernise style version of नक्काशी, ठीक है। तो यहाँ पे भी माइथोलॉजी आपकी रिप्रेजेंट करी जाती है। कंपनी स्कूल पेंटिंग या फिर कंपनी कलम, ठीक है, कलमकारी, कंपनी कलम, पहला रीजन जो था मद्रास प्रेसिडेंसी में आया था। सिंथेटिक है, देखो लॉर्ड वेलेस्ली, लॉर्ड इम्पे, इनके टाइम पे ये आपका डेवलप होना शुरू हुआ था, ठीक है। सबसे वर्स्ट ब्लो जो बोला जाता है, जैसे ही आपकी फोटोग्राफी आई, देखो फोटोग्राफ, ये जिस टाइप की पेंटिंग बनाते थे वही आपकी फोटोग्राफी में भी रहती थी, तो उतना वो रहा नहीं और हो गया था, ठीक है। अंकित भाई आ गया है क्या? अंकित का ऊपर नहीं आएगा, अंकित का तो ऊपर आ गया था, ठीक है, अंकित सो गया होगा, चलो कोई नहीं। तो जो जो जुड़े हुए हैं, जिसने लाइक नहीं किया है, हाँ प्लीज लाइक द सेशन, ठीक है। देखो अगला क्या है, डेकोरेटिव पेंटिंग। देखो डेकोरेशन क्या करते हैं अपन, रंगोली वगैरह करते हैं, तो इसमें बस नाम याद रख लेना, नाम और लोकेशन, दैट्स इट। जैसे रंगोली हमारे नॉर्थ में बोला जाता है, अल्पना बंगाल में, एप्पन, अल्पना इधर है, एप्पन उत्तराखंड में है, रंगवाली कर्नाटक, कोलन, ठीक है, कोलम सॉरी कोलम तमिलनाडु, मांडना, मांडना मध्य प्रदेश, ठीक है, मांडना, माचना और माच नाच, ठीक है, माच याद है, डांसेस में अपना आ रहा था, ठीक है, तो वो हमारा रहेगा। सोनू पानी दे भाई, नीचे है, ठीक है ठीक, फिर ये अपना रहेगा, ठीक है। अब देखो अगला गुजरात स्टाइल, ये नेचुरल है, रागमाला जैसी जो अपन ने बात करी, ठीक है। Precursor of Rajput, main subject क्या है, वैष्णवाइट अगेन, तो इसको थोड़ा थोड़ा ध्यान में रखेंगे। कलमकारी आपको पता ही है, आंध्र प्रदेश दो टाइप के अपने उसमें चलते हैं, एक तो आप पेन से बनाते हो, हाथ से बनाते हो, सेकंड आपका ब्लॉक PAINTINGS इसमें होती हैं, ठीक है। दी मोस्ट फेमस, बार बार आपका आया भी है ये, तो कलमकारी अपने को याद रखना है। कलमकारी में अपना क्या रहेगा, देखो आप block painting, hand painting, Andhra Pradesh, कलम, ब्लैक इंक यूज करी जाती थी, आउटलाइन, जगरी, रस्टेड आयरन की फील रहती थी, ठीक है, salt of iron, tin, copper सारा का सारा यूज किया जाता था, क्लॉथ पे करते थे। रामायण महाभारत की है, विजयनगर रूलर के टाइम पे है, ये तो अपने को पता ही है। रामायण महाभारत भी याद रखेंगे, ठीक है, इन्फ्लुएंस है क्योंकि टेम्पल्स में भी यही चल रहा है तो यहाँ भी यही चलेगा, रिलीजियस माइथोलॉजी, ठीक है। पर्शियन इन्फ्लुएंस भी देखने को मिलता है मसूलीपट्टनम कलमकारी में।
दो स्टाइल हम इसमें मानते हैं। नंबर वन है श्री कलहस्ती। कलहस्ती मतलब हस्त मतलब हाथ, तो ये हाथ से बनाई जाती थी, फ्री हैंड ड्राइंग, ठीक है। दूसरा हमारा कौन सा आता है, मछलीपट्टनम, जो आपका ब्लॉक से रहेगा, मोटिव डिजाइन, ठीक है, मुस्लिम रूलर्स का है, रामायण और महाभारत। कालीघाट हमारी कहाँ है, अनरियलिस्टिक एंड वेस्ट बंगाल, बस नाइनटीन सेंचुरी बंगाल, गाल, गोडेस काली की फेवरेटली बनाई जाती है, सोशल लाइफ भी दिखाई जाती है, ठीक है। तो ये हमारा रहेगा। जनरली कर्विंग फिगर्स हैं। एक इसमें देखो एनसीईआरटी में एक डायग्राम दे रखा है, याद है किसी को? कालीघाट PAINTINGS में जो बार बार भी मैंने बताया हुआ है, वैसे उस डायग्राम का याद आ रहा है तो बताओ, ठीक है। They do not use perspective, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। फिर देखिए अगले अपनी क्या आ रही है, मधुबनी कहाँ की है, बिहार की। नाम कहाँ से आया, मधु मतलब हनी, बनी मतलब बन फॉरेस्ट, हनी के फॉरेस्ट थे वहां से अपना ये है, ठीक है। मधुबनी पेंटिंग, मिथिला PAINTINGS भी अपन इसको बोलते हैं। पहले वुमेन ही बनाती थी और अपने वॉल्स पे बनाती थी, ठीक है, traditionally by the women in the village. And बाद में अभी ये चेंज हो गया, अभी सिर्फ वुमेन नहीं बनाती है, अब थोड़ा सा कमर्शलाइज भी हो गया तो चेंज हो चुका है, ठीक है। फ्रेशली प्लास्टर्ड मड वॉल पे बनाया जाता था, not but now on cloth भी रहेगा, हैंडमेड पेपर, कैनवस सब पे चलेगा। टू डी प्लांट कलर्स ये सब रहते हैं। हिंदू रिलीजन जैसे कृष्णा, राम, शिव, दुर्गा, ये सब सारा अपना चलता है। फिर हम आते हैं मालवा, मालवा प्लेन, मालवा प्लेटू, एमपी। तो ये हमारा क्या है अगेन, आ, ये राजपूताना है और किसमें रहेंगे इसमें देखिए रामायण के हैं, विष्णु के हैं, ब्राइट कलर आपके यूज करे जाते थे, ठीक है, इतना सा ही याद रखेंगे। मैसूर, मैसूर में अपना क्या आएगा, देखो मैसूर विजयनगरा किंगडम जब डिक्लाइन हो रहा था तो आपका मैसूर और तंजावुर ये सब डेवलप हुए थे, ठीक है। तो वडियार्स ऑफ मैसूर के अंडर ये हमारा था। यहाँ पे देखिए elegance, muted colour, attention to the details, very very detail, Krishna and his wives, Saraswati, ये इन्होंने बनाई। और थोड़ा सा गोल्ड भी यूज कर लेते थे, तंजावुर में ज्यादा यूज होता था। तो ये देखो again Hindu god and goddess, Hindu mythology same चल रहा है, inspiration from the devotion and the humility, ठीक है। हाँ, वेजिटेबल कलर्स यूज करते थे, लस्चरस गोल्ड लीफ ये भी यूज करते थे। तो साउथ में गोल्ड का कंटेंट रहेगा थोड़ा सा, ठीक है। चप्पल Hanuman ji, yes absolutely, modern Hanuman, उसी की बात कर रहे थे, आप लोगों ने बता दिया है। नरेंद्र, दीक्षा, प्रिया, गुड, ठीक है। देखो यहाँ का हॉलमार्क है गेशो वर्क। गेशो वर्क क्या है, एक मिक्सचर बनाया जाता है पेस्ट का, लेड पाउडर, गम्बूज एंड ग्लू, इसको बोलते हैं गेशो। इसमें फिर गोल्ड फॉइल आपकी ऐड करी जाती है, इतना सा याद रखेंगे। थिक गोल्ड रिलीफ वर्क तंजावुर में सबसे ज्यादा मिलता है। फिर देखो पैतकर, पैतकर अपना कहाँ है, झारखंड में। स्क्रोल PAINTINGS, झारखंड, उड़ीसा, इधर स्क्रोल PAINTINGS मिलेंगी, ठीक है। पैतकर, पैतकर पत्ते को जैसे होता है ना, पत्ता जैसा टाइप, वही पैतकर और स्क्रोल पेंटिंग किसकी, झारखंड की। ट्राइबल PAINTINGS है one of the most ancient, very very important. Paitkar Jharkhand याद रखेंगे, ठीक है, पैतकर है। फिर देखो पटचित्र, दो यहाँ पे आ रही है, पटचित्र एंड पतवा, ठीक है। तो।
बबुआ बोलते हैं बिहार में, पतुआ है वेस्ट बंगाल में। ये मैंने ट्रिक बनाई थी, ए बबुआ ए पतुआ, पतुआ है वेस्ट बंगाल की। और हमारा पथ चित्र अगेन ये कहाँ का है? उड़ीसा का। पथ इन संस्कृत मीन्स वस्त्र, ठीक है, चित्र मतलब पेंटिंग। इसमें कौन सी है ये जो दिख रहा है आपको, तो यहाँ पे देखो Jagannath, Vaishnav cult, mythological religious same, Lord Jagannath और राधा कृष्ण की। वेजिटेबल मिनरल कलर आपके यूज करते थे रेड ओकरे। अगेन पतवा कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल। तो वेस्ट बंगाल में है, तो यहाँ पे जो थीम्स है मुस्लिम एंड बुद्धिस्ट थीम हमारी चल रही है। अगेन ये रिजेंबल किससे करती हैं? पटचित्र से रिजेंबल करती हैं, क्योंकि आसपास है उड़ीसा के पटचित्र और इसका अपना क्या रहेगा? वेस्ट बंगाल का पतुआ, ठीक है। तो ये हमारे रहेंगे। एंड थीम्स क्या रहेंगे इनकी? मंगल काव्य, ऑस्पिशियस सॉन्ग, ठीक है। फिर हमारा आ रहा है फाड़। फाड़ मैंने कैसे याद किया था? आ, मेरे एक दोस्त हैं Amit Mehta, he is from Bhilwara, मतलब तगड़ी पर्सनैलिटी, तो वो फाड़ के रख देता था सबको, ठीक है। तो अमित मेहता सबको फाड़ के रख देता था, तो ऐसे हमने याद किया कि फाड़ भीलवाड़ा। तो ये फाड़ PAINTINGS आपकी भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट के क्लॉथ पे करी जाती हैं, लोकल डाइटीज बनाई जाती है, स्टोरी, स्क्रॉल PAINTINGS, ठीक है। तो ये स्क्रॉल का ही एग्जाम्पल है, पटचित्र, पतुआ, फाड़, ठीक है, स्क्रॉल PAINTINGS है सारी की सारी। हाँ, पहले ब्लॉक्स में बनाई जाती हैं, फिर आपके कलर्स इसमें फिल करे जाते हैं, बोल्ड लाइंस, टू डायमेंशनल, ठीक है। ये आपका दिखाया जाता है। देखो पुराने टाइम से they are carried by Bhopa. Bhopa कौन होते हैं? फोक रिलीजियस सिंगर। ये इन PAINTINGS को अपने साथ लेके चलते हैं। फिर हम आते हैं पिथौरा। देखो पिथौरा आपकी कहाँ है? गुजरात एंड एमपी में। ये आपकी कौन सी ट्राइब्स बनाती थी? रथवा, भील्स एंड नायकास। रथवा अपन ने याद किया था, हाँ गुजरात की ट्राइब्स हैं। गुजरात की एक ट्राइब बी से स्टार्ट होती थी, बी एच करके कुछ था, उसका नाम बताओ, याद आ रहा है तो। हाँ सुमित, राम राम भाई, ठीक है। मशीन लैंड ड्रिलिंग, ठीक है। देखो ये अपना हो गया। अब देखो पिथौरा, यहाँ पे आ, ये आ, ऐसे घोड़े से बना दिए, मतलब ऐसे ही ट्राइबल है। तो ये सारे ऑस्पिशियस ओकेजन जैसे शादी, बर्थ, ठीक है, इनके बारे में फेस्टिवल्स, तो इनको ये रिप्रेजेंट करते थे। And Pithora painting can be called as a ritual rather than art because perform to thank God. मतलब मान लो शादी हो रही है तो उसका एक रिचुअल था कि पेंटिंग करी जाएगी, मतलब see how beautiful that is, कि उसके बाद हाँ पेंटिंग कर रहे हैं, मतलब आर्ट की तरह नहीं बनाए जा रहे, एज ए रिचुअल परफॉर्म हो रहा है आपका पिथौरा। रागमाला अपन ने देख लिया, राग इसमें बनाए जा रहे हैं, garland of the raagas depicting Indian musical modes, राग है। अमलगमेशन किसका माना जा रहा है आपका? आर्ट, पोट्री, क्लासिकल सबका माना जा रहा है। सिक्सटीन सेंचुरी में ये हमारा मेजरली आपका रहा। पहाड़ी रागमाला राजस्थान, राजपूत रागमाला, ठीक है, अलग अलग लोकेशन के हिसाब से हमारे रहेंगे।
स्पेसिफिक हिंदू डेइटीज अटैच नहीं है। देखो सब जगह कोई ना कोई डेटी और ये सब अपना आ रहा है, जहां पे कोई डेटी नहीं आ रहा है एटलीस्ट उसको याद रख लेंगे, रागमाला, ठीक है। Sukhpal Sukh good afternoon, Bhil Rajasthan MPS, ठीक है, ठीक है। अब देखो रंगोली अभी अपन ने ऊपर देखा फोक आर्ट में थे, इसके अलग अलग नाम चल रहे थे। अल्पना बंगाल में, अरिपना, अल्पना अरिपना, अरिपना है बिहार में। मांड कहाँ रहे थे? राजस्थान और गुजरात में आपका आ रहा है और एमपी में भी आ रहा है, ठीक है। रंगोली गुजरात में, महाराष्ट्र में। चौकपुरा आपका उत्तर प्रदेश में है, साउथ में क्या है? कोल्लम, ठीक है। फिर हमारी आ रही है सोरा। सोरा, सोरा कैसे याद करोगे? सोरा कहाँ? सोरा घर के अंदर सोरा, तो ये घर के अंदर बनाई जाती थी। जैसे ये हमारी वॉल्स हैं सारी अंदर वाली, तो इनर वॉल्स में ये पेंटिंग बनाई जाती थी, ऐसे याद रखेंगे, ठीक है। कहाँ की है? ट्राइबल्स ऑफ उड़ीसा की इनसाइड द वॉल बनाई जाती है। Again auspicious occasions, birth, marriage, harvest. इतना वसल अपने को पता ही है। Jain paintings, Pandyan period, Trichy and all these things. Thanjavur में अगर अपन आए, तंजावुर में क्या रहेगा? दो स्कूल हमारे हैं मिनिएचर के, मैसूर एंड अपना <coughs> तंजावुर। विजयनगर से निकले हैं। मैसूर थोड़ा सा कम, उतनी तड़क भड़क नहीं है, तंजावुर थोड़ी तड़क भड़क है, गोल मटोल है, ठीक है, बस <coughs> गोल्ड रहेगा। 1500-1600 के आसपास है। हिंदू गॉड एंड गॉडेसेस हैं, वुडन प्लैंक्स पे भी बनाया गया है, ठीक है। देखो पहले प्रिलिमिनरी ये करते थे, स्केच बनाते थे चौक से, फिर उसमें आपका पेस्ट भरते थे, फिर चौक कलर अप्लाई करते थे, ठीक है। ज्वेलरी वगैरह भी रिप्रेजेंट करते थे। ऑन द टॉप गोल्ड की फॉइल्स भी आपकी बनाई जाती थी, ठीक है। इसमें देखो ये अपनी ये रहेगी, high quality gold foil use करते थे। फिगर्स हैं स्टैटिक, मतलब ऐसा मुंह नहीं, मतलब आराम से दिखेंगी, ठीक है। And figure are house at the centre of the board, beautifully decorated arches वगैरह हैं। ये टेबल देख लो, देखो मैसूर किसका है? मैसूर में हिंदू गॉड एंड गॉडेसेस हैं, ठीक है। हिंदू माइथोलॉजी, हैवी गेसो वर्क। ये वडियार्स का है, ये नायका का है। Low in relief, gesso work, thick, no jambs, jamb वगैरह ग्लास वगैरह नहीं रहता है यहाँ पे, यहाँ पे जैम सेटिंग्स में है। क्लोथ पे, वुड पे, ठीक है, wood as base, wood cloth, and दोनों किससे निकले हैं? विजयनगर से। ये दिख रहा है गोल्ड, गोल्ड, तो ये देखो ये तो आपका क्लोथ पे है मैसूर वाला, सिंपल सा है, बट ये वुड पे है, ठीक है, इतना याद रखेंगे। फिर देखो थंका पेंटिंग, थंका क्या था? थंग थंग थंग, तांत्रिक, तांत्रिक बुद्धिज्म, वज्रयाना बुद्धिज्म, उससे अपना बिलोंग करता है, तो ये आपका वज्रयाना बुद्धिज्म सेक्ट पे है। Silk cloth, bright colour, Tibetan Nepali इसके आर्टिस्ट रहेंगे। क्यों? क्योंकि हमारा उसी से ही रिलेटेड है, पला स्कूल के आसपास रहेगा, ठीक है।
विकास नमस्कार, ठीक है, ड्यूटी से आया है, कोई नहीं, बढ़िया है, कम ज्वाइन, ठीक है। अब देखो ये अपना हो गया, ये हो गया painted on the silk cotton, ये अपना हो गया है। तो ब्राइट कलर याद रखना है, थंका में बुद्धिज्म याद रखना है, दैट्स इट। कहाँ कहाँ मिल रहा है? लद्दाख, सिक्किम, हिमाचल, सारा का सारा हिमालयन बेल्ट, ठीक है, ये है। फिर हमारा आ रहा है नीचे विजयनगर, नीचे वाले देखो यहाँ पे विरूपाक्षा टेम्पल, ये हम्पी में है, वीरभद्रा लेपाक्षी में है, ठीक है। वीरू में क्या था? वीरू में विष्णु था, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या है मेजरली सारा सेम, देखो जो रामायण महाभारत वाला था वही मिलेगा हमें इसमें। देखो क्या है, फ्रेस्को मुरल्स हैं, हिंदू डाइटीज की है, इंस्पायर्ड बाय अजंता आपका है, दस अवतार, ये ऊपर अपन ने देखा था टेन अवतार। गिरिज कल्याणा, ये क्या है? गिरिज कल्याणा, मैरिज ऑफ पार्वती दिखाया गया है। विरूपाक्षा मतलब शिव विष्णु पार्वती सबके बारे में यहाँ पे बताया गया है, हिंदू को रिप्रेजेंट करते हैं। यस, बेस्ट आपका मिल रहा है वीरभद्रा में, मतलब वीरभद्रा और ये सब याद रखेंगे। विजयनगर एम्पायर जो पेंटर्स थे माइग्रेटिंग, ये तंजावुर और मैसूर में भी आपके स्टार्ट हो गए थे। तो हमने क्या देखा, विजयनगरा जब फॉल हुआ तो तंजावुर मैसूर दो आपके ऑफशूट निकल रहे हैं, ठीक है, ठीक है, दीक्षा ठीक है, ओके देन फिफ्टी परसेंट ऑफ, ठीक है प्रिया, चलो थोड़ा थोड़ा माहौल बनाना जरूरी है। अब देखो वर्ली, वर्ली उर्ली याद है? वर्ली उर्ली, वर्ली हमारे कहाँ की है? महाराष्ट्र की, Thane district. Warli striking difference different है फ्रॉम अदर्स। क्या है इसमें, क्या है, डे टू डे एक्टिविटीज है, ठीक है। Warli day to day activities represent करता है, इस टाइप से होते हैं। ये देखो ये इसकी बॉर्डर है ऐसे। थीम्स आर नॉट माइथोलॉजिकल. देखो अभी तक अपन ने क्या देखा, थीम्स क्या चल रही है, या तो रिलीजियस है या माइथोलॉजिकल है। तो हमारी रागमाला है वहां पे हमें थीम्स नहीं मिली, वर्ली में हमें थीम्स नहीं मिली, ठीक है, ये चीज याद रखेंगे। Mythological story no does not move around mythological, day to day activity. तो माइथोलॉजिकल कहाँ रहेगा? ब्राउन व्हाइट कलर अपन ने यूज किया है, रेड और येलो की इसमें डॉट्स हैं, ठीक है। बैकग्राउंड जो है विद व्हाइट कलर, ठीक है, और रेड एंड येलो स्पॉट्स कई बार देखने को मिल जाते हैं, स्क्वायर, रेक्टेंगल, सर्कल्स ये सब देखने को मिल जाते हैं, डे टू डे एक्टिविटीज देखने को मिल जाती हैं, तो ये हमें देखने को मिलता है इसमें वर्ली में। Warli paintings are made by the village artist, usually women. Women हमारा और कहाँ पे आ रहा है आपका? मिथिला में, ठीक है, मधुबनी, ओके। तो ये हमारा हो गया है। अगला आपका रहेगा आर्ट फॉर्म डांसेस। तो पेंटिंग अपन ने कर लिया है, आर्ट फॉर्म डांसेस। देखो अब आप लगभग लगभग कहाँ पे आ गए हो, 120 पेज पे, ठीक है, 88 66 पेजेस हैं। What I am expecting is दो या तीन दिन में हो जाएगा, क्योंकि आगे जो है स्टफ कम ज्यादा करके वैसे तीस एक पेज हो सकता है हार्डली तीन दिन में, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा फिर आ, तीन दिन के अंदर ART ANDCULTURE हो जाएगी। फिर तो अपना आ, जो हिस्ट्री की रहेंगी उनको अपन तो बहुत तेज से करेंगे। ये सबके लिए नया था इसलिए मैंने आराम से लेके चला। मॉडर्न हिस्ट्री मैंने आपको करवा दी, एंशिएंट करवा दी, मिडिवल हो जाएगी। हिस्ट्री की एनसीईआरटी विल गो लाइक मतलब बुलेट ट्रेन, ठीक है, जल्दी फास्ट रिवीजन, उसमें अपन टाइम नहीं लगाएंगे ज्यादा, उसको अपन आराम से करेंगे, ठीक है, मतलब तेजी से करेंगे। सुमित HCS में अपने नहीं आएगी उतनी, ठीक है, UPSC के हिसाब से कर रहे हैं, मेनली ये UPSC की रिवीजन क्लास है, ठीक है। HCS के लिए थोड़ा सा कर सकते हो, ठीक है। Bhim good afternoon. Remission, remission याद आ रहा है, रेमिशन और ये सब, हाँ, जो पावर होती है प्रेसिडेंट की। अब मुझे जाते जाते ये बता जाओ, रिप्राइव पावर जो होती है और जो पावर ऑफ प्रेसिडेंट की पार्टनरिंग की है, कौन से आर्टिकल में है, दो चीजें बता के चले जाओ बस, ठीक है। फिर आप चले जाएंगे। आज अपन करेंगे इकोनॉमी, बिल्कुल शांति से शाम को बैठना है। 55 क्वेश्चन का अपना टारगेट रहेगा, 50 टू 55, ठीक है। डेढ़ घंटे से ज्यादा नहीं करेंगे, उतना ही रखेंगे। बताओ बताओ और जाओ। कल वाला आपका लेक्चर क्या रहेगा? आर्ट फॉर्म डांसेस, ठीक है। 62, 72, 72, 72। आधे लोग 62 आंसर कर रहे हैं, 62 क्या आ रहा है? 62 का क्या कंटेक्स्ट है देख लेते हैं। 62 आपका है time of holding the election on the expiry of term, ठीक है। 72, 61 impeachment, that's it. Pre cancel होने के गम से आज उभरा हूं सर, काफी टाइम लग गया। कोई नहीं सुमित, लग जाता है, आई अंडरस्टैंड दैट। पढ़ाई शुरू कर आराम से, ठीक है। ये तो ऐसे ही चलता है, ये सब यूं ही चलता रहता है, ठीक है। बट होगा इस बार, अभी मेरे को वो है इंट्यूशन जिसको बोलते हैं, आई थिंक सो इस साल HCS will be done by the end of this year. Last year गड़बड़ चल रहा था और थोड़ा सा उसके जल्दी भी हो गया था, तो उतना हो नहीं पा रहा था, मुझे यकीन नहीं हो रहा था, बट अभी मुझे है कि हाँ इस साल I think it will be done, ठीक है, <laughs> और दोबारा से गड़बड़ होने के चांसेस नहीं रहेंगे। So thank you all for joining the session. It was great having you all. We'll meet in the evening 8:30 PM. Till then, stay with stay healthy.